तो रेशियो स्टार्ट करेंगे बेटा, और इसके बाद फिर हमारा लास्ट चैप्टर बचेगा वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट। हाँ, तो रेशियो पहले खत्म करते हैं, ठीक है। अब रेशियो एनालिसिस का मैं आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड देता हूँ बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है। आपको ये आगे आप जब जॉब, जॉब करोगे वहां पर भी काम में आएगा बेटा। हाँ, बहुत जगह ये काम में आता है, ठीक है। अब मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ बेटा कि आप मुझे बताओ, दो कंपनी है, कंपनी ए और company B, right. Company A का ग्रॉस प्रॉफिट है वन लाख रुपीस और बी का ग्रॉस प्रॉफिट है टू लाख रुपीस, राइट। आप मुझे बताओ which company is more profitable? B, right. B का ग्रॉस प्रॉफिट ज्यादा है, मतलब बी ज्यादा प्रॉफिटेबल है, राइट। अब मैं आपको और एक एक डेटा दे रहा हूं, मैं आपको दोनों का सेल्स भी दे रहा हूं, राइट। ए का सेल्स है बेटा टेन लाख, ए का सेल्स है टेन लाख और बी का सेल्स है बेटा, बी का सेल्स है ट्वेंटी टू लाख, राइट। अब आप मुझे बताओ, अगर मैं इसका परसेंटेज निकालूं, gross profit ratio, gross profit ratio, अब बताओ अगर आप ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो निकालते हो दोनों कंपनी का तो कितना आएगा बताओ। ए का कितना आ रहा है ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो? टेन परसेंट आ रहा है, है ना, टेन परसेंट। क्या फॉर्मूला है बेटा ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो का? Gross profit upon sales into hundred, है ना, gross profit upon sales into hundred, ten percent है, मैंने रुपीस क्यों लिखा, it is टेन परसेंट। हाँ, टेन परसेंट। बी का कैलकुलेट करो बेटा कितना आता है, two lakh upon twenty two lakh into hundred करेंगे तो नाइन पॉइंट जीरो नाइन परसेंट आया। अब बताओ कौन सी कंपनी ज्यादा प्रॉफिटेबल है? ए।
ए ज्यादा प्रॉफिटेबल है, राइट। इसका मतलब बेटा कि अगर आप सिर्फ उसका ग्रॉस प्रॉफिट देखेंगे और आपका डिसीजन लेंगे कि वो कंपनी ज्यादा प्रॉफिटेबल है, तो आपका डिसीजन रॉन्ग हो जाएगा। मान लो एक शेयर, एक इन्वेस्टर है, हाँ, एक इन्वेस्टर है, उसको ये कंपनी का शेयर खरीदना है, ए या तो बी। एक इन्वेस्टर को दोनों में से किसी एक कंपनी का शेयर खरीदना है, आइदर ए और बी, राइट। अब उसने सिर्फ ग्रॉस प्रॉफिट देखा, और यार बी का ग्रॉस प्रॉफिट तो डबल है ए से, मतलब ज्यादा है, है ना। और उसने सिर्फ ग्रॉस प्रॉफिट देखा और उसने शेयर खरीद लिया, ठीक है। तो आप मुझे बताओ उसमें शेयर होल्डर का डिसीजन रॉन्ग होगा। क्यों रॉन्ग होगा? क्योंकि उसने सेल्स को कंसिडर किया ही नहीं, राइट। जब सेल्स को भी कंसिडर करेंगे आप और उसका रेशियो परसेंटेज निकालेंगे, तब आपको करेक्ट समझ में आएगा कि हाँ ए इज बेटर, क्योंकि उसके 10 लाख के सेल पे 1 लाख का जीपी आया, मतलब 10% ज्यादा। इसका 22 लाख के सेल पे 2 लाख आया, मतलब परसेंटेज कम है, राइट। बोलने का मतलब ये है बेटा कि जो 1 लाख है ना और 2 लाख जो ग्रॉस प्रॉफिट है बेटा, ग्रॉस प्रॉफिट को हम बोलेंगे डेटा, ये डेटा है। सेल्स क्या है? डेटा है। ग्रॉस प्रॉफिट क्या है? डेटा है। फाइनल अकाउंट के अंदर जो भी अमाउंट्स है ना वो सारे डेटा है। Salary data, rent data, plant and machinery data, net profit data, everything in the final account is a data, right. और डेटा के बेसिस पे डिसीजन मेकिंग नहीं हो सकती, ठीक है। तो डिसीजन मेकिंग करना कैसे फिर? तो डिसीजन मेकिंग के लिए इंफॉर्मेशन चाहिए होता है बेटा, हाँ। तो डेटा, डेटा हम डेटा एक्सट्रैक्ट करते हैं from financial account. Financial account से डेटा हम लोग निकालते हैं, मतलब gross profit, sale, salary, plant, building, stock, debtor, cash, ये सब कहां से निकाला हमने? फाइनेंशियल अकाउंट से। इसको प्रोसेस करेंगे। जब डेटा को आप प्रोसेस करोगे ना बेटा, तो ये इंफॉर्मेशन बनता है, और इंफॉर्मेशन जो है ये यूज होता है फॉर डिसीजन मेकिंग। मैनेजमेंट ये इंफॉर्मेशन यूज करता है डिसीजन मेकिंग के लिए, राइट। तो डिसीजन मेकिंग के लिए इंफॉर्मेशन चाहिए, इंफॉर्मेशन बनेगा जब हम डेटा को प्रोसेस करेंगे। ये जो प्रोसेसिंग है ना बेटा, ये प्रोसेसिंग बहुत तरीके से हो सकती है, right. Processing can be done in many ways. उसमें से प्रोसेसिंग का एक तरीका है बेटा, रेशियो एनालिसिस, राइट। तो रेशियो एनालिसिस में हम क्या करते हैं, हम फाइनल अकाउंट में से डेटा निकालते हैं, राइट। वो डेटा को फिर प्रोसेस करते हैं, मतलब उसका रेशियो कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। और जब रेशियोज हमारे निकल जाते हैं तो फिर हम वो रेशियो से इंफॉर्मेशन निकालते हैं। क्या इंफॉर्मेशन निकाला हमने ये रेशियो में से कि A is more profitable than B, ये इंफॉर्मेशन है। फिर ये इंफॉर्मेशन के बेसिस पे हम डिसीजन मेकिंग करेंगे, राइट। तो अब समझ में आया बेटा आपको कि रेशियो का काम क्या है। रेशियो का काम क्या है? डेटा को प्रोसेस करना और उसमें से इंफॉर्मेशन बनाना, ठीक है। नाउ द क्वेश्चन इज कि भाई व्हाट इज रेशियो, राइट। तो रेशियो हमारे लिए नया नहीं है बेटा, हमने रेशियो स्कूल से पढ़ना चालू किया था, फिर हमने इलेवन ट्वेल्थ में भी पढ़ा, मैथ्स में, Foundation में भी पढ़ा, तो हमारे लिए रेशियो कोई नया चीज़ नहीं है, ठीक है। तो ratio is nothing but relationship between two और मोर वेरिएबल्स, राइट। दो या उससे ज्यादा नंबर्स है, उसके आपस का रिलेशन है बेटा। अगर मैं आपको बोलूं, मैं आपको बोलूं कि current asset, current asset 2 lakh है और करंट लाइबिलिटी ये 1 लाख है, तो अगर आपको करंट असेट और करंट लाइबिलिटी के आपस का रेशियो निकालना है, आपस का रिलेशन जानना है, राइट, तो आपने वो दोनों के अमाउंट का रेशियो निकाल लेना। ये रेशियो आएगा बेटा two is to one. Two is to one क्या इंडिकेट करता है कि मेरी लाइबिलिटी, करंट लाइबिलिटी 1 है तो मेरे पास करंट असेट 2 टाइम्स है, मतलब my current asset is twice that of current liability, right. इससे मालूम पड़ता है कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन स्ट्रांग है, ठीक। तो ratio is nothing but relationship between two और मोर वेरिएबल्स, राइट। अब रेशियो के टाइप्स क्या हो सकते हैं बेटा? रेशियो के टाइप्स, तो ये आपको कॉपी करना है तो करो। Types of ratios, types of ratios, ये आप लोग कॉपी करना बेटा। रेशियो का एक टाइप है बेटा प्योर रेशियो। तो ये प्योर रेशियो आपको पता है क्या है, है ना। एग्जाम्पल 2:1, 4:1, है ना, इसको प्योर रेशियो बोलते हैं। सेकेंड टाइप का रेशियो होता है बेटा परसेंटेज वाला। Percentage is also a ratio, है ना। तो एग्जाम्पल 10%, राइट, 50%। तो जो परसेंटेज है बेटा, परसेंटेज भी एक टाइप का रेशियो है, राइट। तो आप सोच रहे होंगे सर परसेंटेज में तो एक ही नंबर है, तो एक नंबर नहीं है बेटा, दो नंबर है, है ना। दो नंबर कैसा, पर-, 10% मतलब 10 डिवाइड बाय 100 होता है।
तो दो नंबर है बेटा। फिफ्टी परसेंट यानी फिफ्टी डिवाइड बाय हंड्रेड है ना, तो दो नंबर है। थर्ड, रेशियो टाइम्स में भी होता है, two times, example five times etcetera. ये एग्जाम्पल्स लिया बेटा मैंने, है ना। अब आप बोलेंगे यहाँ तो एक ही नंबर है, है ना, यहाँ पर भी दो नंबर है बेटा। कैसे? डिनोमिनेटर में अगर कोई नंबर नहीं होता है तो वन होता है, राइट। तो टू टाइम्स मतलब टू न्यूमरेटर है और डिनोमिनेटर वन है। फाइव टाइम्स मतलब फाइव न्यूमरेटर है और डिनोमिनेटर वन है, ठीक है। तो ये याद रखना बेटा, तीन टाइप के रेशियो है। तो परसेंटेज को भी रेशियो बोल सकते हो आप, टाइम्स में है आंसर उसको भी रेशियो बोल सकते हो। आपको समझ में आ रहा है क्या बेटा? हाँ, तो स्टार्ट करते हैं ratio analysis, right. In mathematics ratio is defined as a medium, medium of explaining the inter relation between two numerals और वेरिएबल्स। दो नंबर के आपस का रिलेशन ये बताता है। Ratio is computed by dividing one numeral by the other. Okay. Accounting ratio analysis stands for computation of various ratios on the basis of different information expressed in financial statement. Financial statement यानी final account. Final account के अंदर जो भी अमाउंट्स है बेटा, वो सारे अमाउंट के आपस का रिलेशन हम निकालते हैं रेशियो के through. And establishment of inter relationship between the components of each ratio. Such analysis through ratio is a much effective device having a very wide use since a long past. It is a very popular means of communicating processed information. Processed information, right? मतलब डेटा को हम प्रोसेस करते हैं रेशियो के through in a nut and shell form. मतलब बहुत ही कम वैल्यू बताकर हम बहुत सारी जानकारी बताते हैं, right, in in a nutshell form to the management as per its requirement. ठीक है, एडवांटेजेस क्या है बेटा, रेशियो के एडवांटेजेस क्या है? Easy understanding of financial statement. Final account को हम बहुत इजीली समझ पाएंगे। ठीक है, अगर मैं आपको, अगर मैंने आपको अगर ये दो कंपनी का फाइनल अकाउंट बताया होता, राइट, या मैंने दोनों कंपनी का सिर्फ जीपी बताया होता बेटा, तो आपने, आप, आपके लिए डिफिकल्ट था कि ये कैसे फाइंड करना कौन सी कंपनी ज़्यादा प्रॉफिटेबल है। चलो कोई कॉमर्स का CA, CMA, CS वाला बच्चा रहेगा तो वो सोच भी लेगा, अरे हाँ सेल्स से देखेंगे परसेंटेज किसका ज़्यादा आ रहा है। पर कोई जो नॉन कॉमर्स वाले बंदे हैं उनको तो समझेगा जी नहीं कौन सी कंपनी ज़्यादा प्रॉफिटेबल है।
है ना। कौन सी कंपनी सॉल्वेंट है, इंसॉल्वेंट है, उसको समझेगा ही नहीं। तो जब वो रेशियोज देखेगा ना बेटा, तो रेशियोज देखकर वो कंपनी सॉल्वेंट है कि इंसॉल्वेंट है, कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है कि कम हो रहा है, वो रेशियो के थ्रू वो जान पाएगा, ठीक है। डिसीजन मेकिंग मैंने अभी बताया बेटा आपको, मैनेजमेंट क्या करेगा, फाइनेंशियल अकाउंट्स में से डेटा निकालेगा, उसको रेशियो एनालिसिस के थ्रू प्रोसेसिंग करेगा, उससे इंफॉर्मेशन बनाएगा, वो इंफॉर्मेशन को यूज करेगा डिसीजन मेकिंग के लिए, ठीक है। Third, planning and forecasting. Ratio से बेटा हम लोग प्लानिंग और फोरकास्टिंग भी कर सकते हैं। Let me give you an example, ठीक है। तो समझो कि मैंने पिछले पांच साल का सेल्स निकाला, राइट, और मैंने उसका ट्रेंड देखा कि भाई हर साल मेरा ट्रेंड कितने, हर साल मेरा सेल्स कितने परसेंटेज से बढ़ रहा है, राइट। तो मुझे ऑन एन एवरेज टेन परसेंट दिखा कि भाई एवरी ईयर पिछले पांच साल से मेरा सेल्स टेन परसेंट से बढ़ रहा है, राइट। तो आई कैन फेयरली कंक्लूड कि अगले साल भी सेल्स मेरा टेन परसेंट बढ़ेगा, अज्यूमिंग कि ये कोविड जैसा कुछ ना आए, राइट। तो नॉर्मल केसेस में अगर पिछले पांच साल से आपका टेन परसेंट सेल्स बढ़ा है, ये फोरकास्टिंग कहलाता है, ट्रेंड कहलाता है। तो आप ये अज्यूम करोगे आपका अगले साल भी सेल्स टेन परसेंट से बढ़ेगा। अब प्लानिंग क्या करना है आपको, अगले साल टेन परसेंट से सेल्स बढ़ने वाला है तो उतना आपके पास कैपेसिटी है क्या प्रोडक्शन करने का, उतने लेबर्स है क्या आपके पास, राइट, मैन पावर है क्या, उतना मटेरियल आपके पास है क्या, राइट, डिमांड फुलफिल करना है तो नहीं है तो फिर अभी से प्लान करो, नए लेबर्स को हायर करो, एडिशनल मशीनरी खरीदो, राइट, रॉ मटेरियल का ऑर्डर दे के रखो सप्लायर को। ये सब प्लानिंग में भी हमको रेशियो काम में आता है। इंटर फर्म कंपैरिजन, राइट, और उसके बाद है intra firm comparison. Inter firm comparison यानी दो कंपनी का आपस का comparison, A limited B limited, right. A का ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो टेन परसेंट है, बी का nine point zero nine percent है। अब मुझे कंपैरिजन करना है, राइट। तो कंपैरिजन करके हम ये जान सकते हैं कि कौन सी कंपनी बेटर है, ठीक है। ये एक फायदा है बेटा रेशियो का। दूसरा intra firm comparison. Intra firm का मतलब होता है कि समझो ए लिमिटेड है, उसका प्रीवियस ईयर का ग्रॉस प्रॉफिट एट परसेंट था, करंट ईयर का टेन परसेंट हो गया, राइट। तो इंट्रा फर्म कंपैरिजन में होता क्या है कि हम हमारा ही कंपैरिजन खुद से करते हैं।
पर डिफरेंट ईयर का, राइट। तो आपका पास्ट ईयर का परफॉर्मेंस देखो, पास्ट ईयर का रेशियो देखो, उससे आप करंट ईयर से कंपैरिजन करो, ये इंट्रा फर्म हो गया। तो दो कंपनी का आपस में कंपैरिजन inter फर्म, राइट। अपना कंपैरिजन खुद के साथ प्रीवियस ईयर का, प्रीवियस ईयर का करंट ईयर से, इंट्रा फर्म, राइट। तो रेशियो के ये सारे एडवांटेजेस है बेटा। हम्म, रेशियो के लिमिटेशंस क्या है, मतलब रेशियो के ड्रॉबैक्स, डिसएडवांटेजेस क्या है। पहला, limited use of a single ratio, right. अगर मैं ये बोलूँ ना कि कम ए, ए लिमिटेड का ग्रॉस प्रॉफिट का रेशियो ज्यादा है और मैं ये कंक्लूड कर दूँ कि A limited is the most profitable company, तो मैं रॉन्ग हो सकता हूँ, बिकॉज मैंने एक ही रेशियो देखा और मैंने कंक्लूजन दे दिया, राइट। मुझे बहुत सारे रेशियोज देखने पड़ेंगे। हाँ, जैसे उनके पास उनका डेप्ट इक्विटी रेशियो कितना है ये देखना पड़ेगा, करंट रेशियो कितना है वो देखना पड़ेगा, बहुत सारे रेशियोज, राइट। उनका लेवरेज रेशियोज देखने पड़ेंगे जिससे उनका रिस्क मालूम पड़ेगा। समझ में आ रहा है? फिर हम लोग कंक्लूजन कर सकते हैं। पर रेशियो क्या करता है, एक रेशियो के बेसिस पे कंक्लूजन कर देता है। ये रेशियो का ड्रॉबैक है। Second, lack of qualitative analysis of the problem, right. Ratio जो है ना बेटा, ये हमको किसी भी कंपनी का इंफॉर्मेशन जानने में मदद करता है, राइट। और आप उसके ऊपर बेस करके, उसको बेस बनाकर बड़े-बड़े डिसीजंस नहीं ले सकते। मतलब आप ये मत सोचो कि यार हाँ इसका जीपी रेशियो ज्यादा है ना, चलो इसके दस लाख शेयर खरीद लो, कंपनी बहुत प्रॉफिटेबल है। नहीं, ऐसा नहीं कर सकते आप, राइट। मतलब रेशियो का जो क्वालि-, रेशियो से जो क्वालिटी, क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन मिलना चाहिए ना, वो हमको नहीं मिलता है, ठीक है। थर्ड, मतलब रेशियो आपको आंसर बता देगा, आपको ये नहीं बोलेगा कि ये कंपनी के शेयर खरीदना कि नहीं खरीदना, नहीं, फिर वो तो आपको खु-, खुद को डिसाइड करना है, ठीक है। Third, effect of inherent limitation of accounting. Accounts देखो, मैंने अभी बताया बेटा आपको, रेशियोज हम लोग अकाउंट्स में से निकालते हैं। कैसे? अकाउंट्स में से डेटा निकाल रहे हैं, उसका रेशियो बना रहे हैं। तो फाइनल अकाउंट के अंदर जो कुछ भी है वहाँ से रेशियो बन रहा है बेटा। आप मुझे बताओ, फाइनेंशियल अकाउंट्स के अंदर जो डेटा है अगर वही गलत है तो? एक कंपनी ने विंडो ड्रेसिंग किया हुआ है, किसने नाम सुना है विंडो ड्रेसिंग का? किसने सुना है? What is window dressing? Window dressing सुना है किसने? यस और नो?
अरे बताओ, यस और नो? नो, नो, ठीक है। तो देखो विंडो ड्रेसिंग का मतलब क्या होता है बेटा, मैं आप, आपको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल देता हूँ कि मान लो आप कोई क्लॉथ की शॉप में जा रहे हो, मान लो यश को जीन्स खरीदना था तो वो मॉल में गया है ना, या कोई शॉप में गया, चलो मॉल में नहीं गया, कोई शॉप में गया, राइट। तो शॉप में विंडो में एक जबरदस्त जीन्स रखे हुई थी शो शोकेस पे, एकदम जबरदस्त, ठीक है। और जब वो अंदर इंक्वायरी करता है कि मैं मुझे वैसी जीन्स चाहिए, तो वो अं-, अंदर बोल रहा है नहीं ऐसी जीन्स हमारे पास नहीं है, वो खाली कस्टमर को अट्रैक्ट करने के लिए है। यानी आप समझ रहे हो, कम अंदर शॉप के अंदर वो प्रोडक्ट नहीं है उनके पास बेचने को, खाली वो दिखाने के लिए अच्छा दिखा रहे हैं। सिंपल है मतलब बेटा कि कोई कंपनी के अकाउंट्स बहुत खराब है, बहुत लॉसेस है, है ना, खर्चे बहुत ज्यादा है, इनकम बहुत कम है, अंदर अंदर सब खराब खराब है, पर वो बाहर अच्छा दिखाएंगे, है ना, उसको बोलते हैं विंडो ड्रेसिंग करना। अंदर सब खराब है, बाहर अच्छा अच्छा दिखाओ। कैसे? सत्यम लिमिटेड वाला केस, वेरी गुड। सत्यम ने वही करना बेटा, सत्यम ने वही करा, अंदर सब खराब खराब था, लॉसेस हो रहे थे, पर उन्होंने प्रॉफिट बढ़ा के बताया, ठीक है, इसको बोलते हैं विंडो ड्रेसिंग। अब ये जो है ना बेटा, ये इनहेरेंट लिमिटेशंस है अकाउंट्स के, राइट। मैं दूसरा एग्जांपल देता हूं आपको। मान लो किसी कंपनी को अपना प्रॉफिट कम दिखाना है, ठीक है, प्रॉफिट कम दिखाने के लिए वो क्या करेगा बताए? वो लेजिटिमेट तरीका यूज करेगा, लीगल तरीका। कैसे? वो डेप्रिसिएशन ज्यादा दिखाएगा, ठीक है, डेप्रिसिएशन ज्यादा दिखाओ बेटा तो आपका प्रॉफिट कम हो जाएगा, है ना। किसी को प्रॉफिट ज्यादा दिखाना है तो वो डेप्रिसिएशन कम दिखाएगा। अब डेप्रिसिएशन का रेट डिपेंड करता है उसकी लाइफ और स्क्रैप वैल्यू और उसकी कॉस्ट पे, और लाइफ और स्क्रैप वैल्यू तो एस्टिमेट है बेटा, वो अकाउंटेंट बोल देगा मेरा एस्टिमेट इतना है, अकाउंटेंट बोलेगा मेरा एस्टिमेट है कि असेट की लाइफ पांच साल है, तो असेट की लाइफ अगर पांच साल है बेटा तो उसका डेप्रिसिएशन का रेट हो गया ट्वेंटी परसेंट एस एल एम से, राइट। अगर उस अगर वही असेट की लाइफ टेन इयर्स है तो फिर टेन परसेंट डेप्रिसिएशन का रेट हो गया। आप इमेजिन करो ना, लाइफ एस्टिमेट करना, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड टेन बोलता है कि आप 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 खुद का जजमेंट लगाओ लाइफ एस्टिमेट करने के लिए, ठीक है। तो हम पे छोड़ा हुआ है, तो अकाउंटेंट अपने हिसाब से कुछ भी एस्टिमेट लगाएगा, डेप्रिसिएशन का रेट अपने हिसाब से लाएगा, राइट। दूसरा example, provision for bad debts. मुझे प्रॉफिट कम दिखाना है तो मैं ज्यादा प्रोविजन फॉर बैड डेब्ट्स कर लूंगा, टेन परसेंट फिफ्टीन परसेंट कर लूंगा, तो मेरा प्रॉफिट कम हो जाएगा। तो बहुत सारे अकाउंट्स में लीगल तरीके हैं बेटा कि जिसको यूज करके हम हमारा प्रॉफिट कम ज्यादा कर सकते हैं। ये इनहेरेंट लिमिटेशंस है अकाउंट्स के। तो अकाउंट्स ही गलत है तो रेशियो भी गलत आएगा।
That is the point, right. दूसरा अर्थमेटिकल विंडो ड्रेसिंग, मैंने जो बताया ना बेटा, यस राइट। चलो तो अर्थमेटिकल विंडो ड्रेसिंग, हाँ मैंने आपको अभी बताया थोड़ी देर पहले बेटा कि बिजनेस, बिजनेस के अंदर अकाउंटेंट ऐसा करते हैं बेटा, है ना, करेक्ट पोजीशन नहीं बताते बिजनेस की। तो अगर इनकम कम है तो वो ज्यादा दिखा सकते हैं, राइट, एक्सपेंसेस कम दिखाएंगे, है ना, इनकम ज्यादा बताएंगे, राइट। मतलब ये डमी, डमी इनकम दिखा रहे, डमी एक्सपेंसेस कम दिखा रहे। अब हजार एम्प्लॉय है तो वो आठ सौ एम्प्लॉय दिखाएंगे। अब कौन गिनने को आया एम्प्लॉयज कितने कंपनी में इनके, आठ सौ एम्प्लॉयज की सैलरी ट्वेंटी परसेंट सैलरी कम दिखा दो, प्रॉफिट बढ़ जाएगा, राइट। ये अर्थमेटिकल विंडो ड्रेसिंग होता है। तो इसके वजह से हमारा अकाउंट्स ट्रू एंड फेयर नहीं है। जब अकाउंट्स ट्रू एंड फेयर नहीं है, फेक है, है ना, फेक है, तो फिर हमारे रेशियोज भी गलत आएंगे। ये लिमिटेशन है बेटा। Past is not indicator of future, ठीक है। अब सिंपल है बेटा, जब हम रेशियोज कैलकुलेट कर रहे हैं, मैंने ये रेशियो कैलकुलेट किया था ए और बी का, तो ये ग्रॉस प्रॉफिट मैंने उनके लास्ट ईयर के फाइनल अकाउंट से निकाला, सेल्स भी लास्ट ईयर के फाइनल अकाउंट से निकाला, मतलब ये ग्रॉस प्रॉफिट का जो रेशियो आया ये पास्ट डेटा से आया, राइट। अब जो मैं मेरा डिसीजन ले रहा हूं ना, वो डिसीजन तो मैं फ्यूचर के वास्ते ले रहा हूं, पर आप सोचो फ्यूचर का डिसीजन ले रहे हैं और डेटा कौन सा यूज कर रहे हैं, पास्ट का, है ना। तो ये ड्रॉबैक ये बोलता है कि past is not the indicator of the future, मतलब पास्ट के डेटा के भरोसे पे आप फ्यूचर को एस्टिमेट नहीं कर सकते हो, और करो तो फिर आपका डिसीजन रॉन्ग हो सकता है, ठीक है। बैकग्राउंड इज ओवरलुक्ड, हाँ अब बैकग्राउंड इज ओवरलुक्ड मैं आपको बताता हूँ, सेम एग्जाम्पल लेते हैं। हमने क्या बोला कि भाई company A is most profitable और बी इज लेस प्रॉफिटेबल, बराबर है। पर हमने क्या किया पता है, खाली ये रेशियो के बेसिस पे डिसीजन ले लिया कि हाँ कंपनी ए अच्छी है, पर हमने उनका बैकग्राउंड देखा ही नहीं। क्या बैकग्राउंड देखना था हमको? बैकग्राउंड ये देखना था कि कंपनी ए दस साल से काम कर रही है और बी को मार्केट में आके दो ही साल हुए, राइट। ये दस साल से काम कर रही है फिर भी टेन परसेंट ही प्रॉफिट आया उसका। कंपनी भी अभी अभी आई है, दो साल ही जो है, और आते ही उसका प्रॉफिट नाइन परसेंट के आसपास तो पहुंच गया, राइट। दूसरा, कंपनी बी के जो एम्प्लॉइज है वो बहुत स्किल्ड है, ए के एम्प्लॉइज उतने स्किल्ड नहीं है। बी के पास लेटेस्ट मशीनरी है, टेक्नोलॉजी, ए के पास पुरानी टेक्नोलॉजी की मशीनरी है। बी के पास बहुत सारे फ्यूचर में ऑर्डर्स है, गवर्नमेंट से ऑर्डर्स मिले उनको। अब गवर्नमेंट से ऑर्डर्स मिले मतलब उनको फ्यूचर में प्रॉफिट बढ़ेगा ना उनका। ए के पास बहुत कम ऑर्डर्स है, राइट। बी को गवर्नमेंट का सपोर्ट है, है ना।
मुकेश अंबानी, ठीक है, अडानी जैसा। और ए, ए को सपोर्ट, ए को अपना ये अपना टाटा बिरला वाले ए है, इनको गवर्नमेंट का सपोर्ट नहीं है। ये सारे चीजें हमको देखना होता है, फिर हम डिसीजन ले सकते हैं कि कौन बेटर है, राइट। रेशियो क्या करता है, बैकग्राउंड इग्नोर करता है, वो सिर्फ फाइनेंशियल डेटा के ऊपर अपना डिसीजन बेस करता है, राइट। ये, ये, ये पूरा फाइनेंशियल डेटा है ना बेटा। गवर्नमेंट का सपोर्ट ये नॉन फाइनेंशियल डेटा है, एम्प्लॉय सारे स्किल्ड है, नॉन फाइनेंशियल डेटा है। मेरे पास बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट्स है, ऑर्डर्स मिले हैं मुझे बड़े बड़े, है ना, पर ये, ये भी नॉन फाइनेंशियल डेटा है। तो रेशियो क्या करता है बेटा, नॉन फाइनेंशियल डेटा को इग्नोर करता है, जबकि डिसीजन में इसका भी बहुत बड़ा रोल है, राइट। उसके बाद difference in differences in definition and lack of standard, right. अब ये क्या बोलता है बेटा, डिफरेंसेस इन डेफिनेशन। हाँ, अगर मैं आपको बोलूं कि डिफाइन प्रॉफिट, डिफाइन प्रॉफिट, तो कोई बच्चा बोलेगा प्रॉफिट मतलब ग्रॉस प्रॉफिट, कोई बोलेगा प्रॉफिट मतलब नेट प्रॉफिट, कोई बोलेगा नहीं नहीं प्रॉफिट मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट, कोई बोलेगा नहीं प्रॉफिट मतलब ऑपरेटिंग प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। समझ रहा? मतलब एक नाम और उसके मीनिंग डेफिनेशन बहुत ज्यादा, इससे कंफ्यूजन क्रिएट होता है, ठीक है। आप ग्रॉस प्रॉफिट बोलना चाह रहे हो, है ना, और सामने वाला उसको अगर अलग मीनिंग से समझ ले तो उसका डिसीजन रॉन्ग हो सकता है। दूसरा, दूसरा अच्छा, अगर मैं आपको बोलूं कि भाई कंपनी ए का टेन परसेंट ग्रॉस प्रॉफिट आया, तो कंपनी ए बी से तो बेटर है, कंपनी ए बी से बेटर है फाइनेंशियल डेटा के बेसिस पे, राइट। तो कंपनी ए बाकी सबसे भी बेटर है क्या? कंपनी ए का जो टेन परसेंट आया वो टेन परसेंट ज्यादा आया कि कम आया, राइट। तो कोई भी रेशियो अच्छा है, बुरा है, ज्यादा है, कम है, ये जानना है तो स्टैंडर्ड से कंपैरिजन करना पड़ेगा। Let me give you an example. Current ratio, हाँ करंट रेशियो, करंट रेशियो का फॉर्मूला है बेटा जो हम लोग अभी आगे देखेंगे, current assets divided by current liability, right. समझो हमारी कंपनी के करंट असेट्स है थ्री लाख और हमारी कंपनी की करंट लाइबिलिटीज है वन लाख, तो ये three is to one ratio आएगा, राइट। अब स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड करंट रेशियो है two is to one, right. तो ये करंट रेशियो क्या बताता है बेटा? करंट रेशियो ये बताता है कि आपके करंट एसेट्स करंट लाइबिलिटी से कितना टाइम ज्यादा है, राइट। तो अगर मेरा आंसर थ्री इज टू वन आया, इसका मतलब मेरे करंट एसेट मेरे करंट लाइबिलिटी से तीन गुना ज्यादा है, ठीक है। तो ये रेशियो जितना ज्यादा ना उतना अच्छा होता है। किसी कंपनी का फोर इज टू वन आया ना, बहुत अच्छा, राइट। अब स्टैंडर्ड करंट रेशियो टू इज टू वन आया, तो मुझे मेरे रेशियो को, मुझे मेरे कंपनी के करंट रेशियो को कंपेयर करना है स्टैंडर्ड रेशियो से। अगर आपका रेशियो स्टैंडर्ड से ज्यादा है तो मतलब आपका रेशियो बेटर है, राइट। अगर किसी कंपनी का करंट रेशियो 1.5:1 आया, 1.5:1 आया मतलब स्टैंडर्ड टू से कम है, तो उसका फाइनेंशियल पोजीशन खराब है, करंट रेशियो उसका बेटर नहीं है क्योंकि वो स्टैंडर्ड से कम है, राइट। तो स्टैंडर्ड से कम मतलब बराबर नहीं है, गुड पोजीशन नहीं है, साउंड पोजीशन नहीं है। हाँ, करंट रेशियो की बात कर रहा हूँ, स्टैंडर्ड से ज्यादा मतलब साउंड पोजीशन है, राइट। तो सिंपल है बेटा, आपको आपके कंपनी के रेशियोज निकालने होते हैं और स्टैंडर्ड से कंपैरिजन करना होता है, राइट। दिक्कत ये है कि बहुत से रेशियो का स्टैंडर्ड ही नहीं है। जब स्टैंडर्ड नहीं है बेटा तो मैं कैसे कंपेयर करूंगा कि मेरा रेशियो अच्छा है कि खराब है? ये प्रॉब्लम है, राइट। क्या दिया है देखो, differences in definition and lack of standards. Lack मतलब कमी, है ना, बहुत सारे रेशियो का स्टैंडर्ड अवेलेबल ही नहीं है। लास्ट ड्रॉबैक है बेटा, effect of personal ability and bias of the analyst. बहुत बार क्या होता है, जो रेशियो निकालने वाला बंदा है ना बेटा, वो निकालने वाला बंदा का खुद का अगर पर्सनल बायस है, राइट, तो वो रेशियो को मैनिपुलेट कर सकता है। जैसे मान लो कि एक कंपनी है, उसका अकाउंटेंट ही रेशियो निकाल रहा है अपने कंपनी के, तो वो एनालिस्ट हो गया क्योंकि वो रेशियो निकाल रहा है, है ना। अब वो चाहता है कि उसके रेशियो अच्छे अच्छे दिखे, ठीक है, तो वो क्या करेगा पता है, वो ऐसे अमाउंट लेगा जिससे कि उसके रेशियोज अच्छे दिखे। समझ में आ रहा है आपको? हाँ, और ऐसे अमाउंट कंसिडर नहीं करेगा जिससे उसके रेशियोज खराब हो रहे हैं। जैसे मैं एग्जाम्पल देता हूं आपको, मान लो कि ऑपरेटिंग रेशियो ट्वेंटी परसेंट है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो ट्वेंटी परसेंट है, नेट प्रॉफिट रेशियो फाइव परसेंट ही आया।
तो वो नेट प्रॉफिट रेशियो नहीं बताएगा सामने वाले को, वो बोलेगा हाँ हमारा हमारा ऑपरेटिंग प्रॉफिट रेशियो ट्वेंटी परसेंट है। समझ में आ रहा है? उसका पर्सनल बायस है ना, क्योंकि वो चाहता है कि उसकी कंपनी के रेशियोज बेटर दिखे, राइट? तो वो अमाउंट्स को ऐसे मैनिपुलेट करेगा, अच्छे अच्छे अमाउंट्स लेगा, जो अमाउंट जिससे रेशियो खराब हो रहा है उसको वो इग्नोर करेगा, ठीक है? इसके वजह से, इसके वजह से भी जो रेशियो का इफेक्टिवनेस है, उसके जो फायदे हैं वो कम हो जाते हैं, राइट? तो ये बेटा कुछ ड्रॉबैक्स थे रेशियो के, लिमिटेशंस थे, है ना? ये आपको एग्जाम में कभी नहीं पूछेंगे बेटा, ये आपके जनरल नॉलेज के लिए है, ठीक है? एग्जाम में आपको जो आएंगे ना वही आएंगे रेशियोज, जो हम लोग कल से स्टार्ट करेंगे, ठीक है बेटा? तो एफएम में सिर्फ दो ही चैप्टर आपके बचे हैं, रेशियो और वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, राइट? तो रेशियोज हम लोग ये मंथ एंड तक खत्म कर देंगे, हाँ, और वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट को मुझे दस से बारह दिन लगेंगे, राइट? तो अराउंड समझो ना आप ट्वेल्थ अप्रैल ऑन ट्वेल्थ अप्रैल तक हम लोग ट्राई करेंगे कि एटलीस्ट CA वालों को फ्री कर देंगे, ठीक है? फिर CMA वालों का तो साथ में कॉस्टिंग भी है तो वो चलता रहेगा। यस, चलो ठीक है बेटा, तो क्लास एंड करते हैं और फिर हम लोग कल से इसके प्रॉब्लम स्टार्ट करेंगे, रेशियो देखेंगे और प्रॉब्लम स्टार्ट करेंगे, ठीक है? चलो बाय। बेटा इसमें ना कल से सुनो, अरे जाओ मत रुको, कल से बेटा एक्चुअली ना मेरा ट्रेनिंग कल खत्म हो रहा, परसों से हम लोग अपना रेगुलर टाइम पे चालू कर देंगे ग्यारह बजे से कल, लेकिन ये CMA वालों का ट्रेनिंग चालू चल रहा है, तो एक काम करते हैं अपन कल सेम टाइम पे क्लास करेंगे ऐसे ही चार बजे, मैं रिकॉर्डिंग उनको भेज दूंगा, राइट? तो जो भी CMA के बच्चे बैठे हैं, हाँ शोएब हो गया, बाकी सब, उनको तुम्हारा कंप्यूटर ट्रेनिंग करना है तो ट्रेनिंग कर लो बेटा, मैं आपको आज का रिकॉर्डिंग भी और कल का रिकॉर्डिंग दोनों दोनों में रिकॉर्डिंग आपको भेज दूंगा, ठीक है?
जी सर जी।
हाँ, और परसों से फिर अपन सेम टाइम पे क्लास अपना कर देंगे सुबह ग्यारह बजे, जो अपना पहले चल रहा था, ठीक है बेटा?
जी। ओके। ओके।
चलो बाय।